चलिए बच्चा अब हम पार्ट बी की तरफ चलते हैं। आपको मालूम है कि हम पढ़ रहे हैं सेबी के रेगुलेशन। हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चा? सेबी के रेगुलेशन। जब हम सेबी के रेगुलेशन पढ़ रहे हैं तो इन्होंने साफ साफ बोल दिया था कि भैया हम यहाँ पे चार एम्प्लॉय बेनिफिट की बात कर रहे हैं। पहला ईसॉप था, दूसरा परचेज स्कीम था, तीसरा एप्रिसिएशन था, देन जनरल बेनिफिट और रिटायरमेंट। वन बाय वन इन्होंने बताया। सबसे पहले बच्चा वही ईसॉप, दूसरा क्या है परचेज, तीसरा क्या है एप्रिसिएशन, चौथा जनरल बेनिफिट और पांचवा रिटायरमेंट बेनिफिट। पूरे चैप्टर में हमने डिटेल में ईसॉप पढ़ लिया। अब बच्चा सबके थोड़े थोड़े हाईलाइट्स वाले पॉइंट्स पढ़ेंगे। आप सारी स्कीम्स के बारे में तो समझ तो चुके हो, ईसॉप के बारे में डिटेल में समझ चुके हो। ईसॉप क्या होता है, दो टाइप्स होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, है ना। इतनी डिटेलिंग नहीं बताएंगे। साफ साफ इन्होंने बोला है कि भाई हेडिंग क्या लिखा है, एडमिनिस्ट्रेशन और इंप्लीमेंटेशन। एडमिनिस्ट्रेशन मतलब पूरा का पूरा मैनेजमेंट, इंप्लीमेंटेशन मतलब उसे लागू करवाना, अप्लाई करवाना। इन्होंने कहा सुनो, जो भी आपकी स्कीम होगी ना उसमें डिटेल बातें लिख देना, डिटेल स्कीम में बता देना कि कैसे इंप्लीमेंट होगा, कैसे ऑपरेट होगा, खत्म, कुछ भी नहीं बताया। इन शॉर्ट पहला पॉइंट क्या बोलता है, ईसॉप की जब स्कीम बनाओगे डिटेल लिख देना, कैसे मैनेजमेंट होगा, कैसे इंप्लीमेंट होगा, दैट्स इट। पहला पॉइंट कुछ बोलता है क्या? नहीं। इन्होंने कहा कैसे मैनेजमेंट होगा, पढ़ा ना हमने, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, ये सारी चीजें स्कीम में डिटेल में लिखी होगी, ठीक है। हमने और डिटेल में ट्रस्ट का रूट पढ़ा तो वो 16-17 पॉइंट्स पढ़े थे, वो सारी चीजें स्कीम में डिटेल में लिख देना। इन्होंने कहा भैया अब हम इसको डिटेल में बताने वाले नहीं है, आप स्कीम में सब लिख देना। पहला पॉइंट कुछ नहीं बोल रहा है, बस डिटेल स्कीम बनाते वक्त ध्यान रखना। अब ये स्कीम कौन बना रहा होगा, सीएससी तो बनाएगा। बच्चा एक्चुअल में जो होता है ये स्कीम बना कौन रहा था, कंपनसेशन कमेटी, पूरा काम उसी का था ना। सीएस उसकी हेल्प करेगा क्योंकि वो सभी के लॉ बताएगा उसे, ठीक है। चलिए बच्चा अब जो ये ईसॉप ऑप्शन किसको दिया जा रहा है, किसको दिया जा रहा है, एम्प्लॉइज को। किस प्राइस में दिया जा रहा है, प्री डिटरमाइंड प्राइस। अब ये प्राइस कौन डिसाइड करेगा, कंपनी को बोला भैया फ्रीडम है तुम्हें। याद करो हमने स्वेट इक्विटी शेयर पढ़ा था, स्वेट इक्विटी शेयर में कंपनी अपनी मर्जी कर सकती थी क्या? नहीं, वहां एक लिमिट थी। कुछ याद है लिमिट कितनी थी? 6 वीक्स, 2 वीक्स, एवरेज, सॉरी सॉरी 6 महीने, 2 हफ्ते। उसमें हम क्या देख रहे थे, एवरेज देख रहे थे, वीकली हाई लो, है ना, प्रॉपर निकाल रहे थे। क्या यहाँ पे ऐसी कोई लिमिट पड़ी, यहाँ ऐसी कोई लिमिट है क्या? नहीं। लेकिन जब एग्जाम में आ गए तो कंफ्यूज होगी, नहीं नहीं नहीं, लिमिट थी, लिमिट किसमें थी, स्वेट इक्विटी में थी। ईसॉप में हमने कोई भी लिमिट पड़ी क्या? नहीं। तो प्लीज साफ साफ बोल दिया है, अभी हम ईसॉप पढ़ रहे हैं। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं बच्चा, ईसॉप। ईसॉप की जो प्राइस होगी, कंपनी को साफ साफ बोल दिया, कंपनी जब अपने एम्प्लॉय को ऑप्शन देगी, कंपनी के पास बस फ्रीडम है, फ्रीडम है, जो प्राइस उसे डिसाइड करनी है प्री डिटरमाइंड प्राइस, वो डिसाइड कर ले, ठीक है। लेकिन बस ध्यान रखना अकाउंटिंग पॉलिसी, वैल्यूएशन करोगे ना, मुंह उठा के कोई रख दोगे क्या वैल्यू? नहीं। तो अकाउंटिंग पॉलिसी, अभी अकाउंटिंग पॉलिसी का नॉलेज किसको होगा बच्चा, सीए को कि सीएस को? ऑब्वियसली सीए को। तो सीए की अकाउंटिंग पॉलिसी अभी मैंने बताया था ना, उनका जो इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करता है, कौन सा इंस्टीट्यूट उनका? आईसीआई। वो जो अकाउंटिंग पॉलिसी बोलता है उसको बस ध्यान में रख के प्राइस डिसाइड करना। वापस पहला पॉइंट बोलता है उसका एडमिनिस्ट्रेशन इंप्लीमेंटेशन वैसा ही होगा जैसा आपने स्कीम में लिखा है। प्राइसिंग बोलता है कंपनी फ्री है, उसके पास फुल फ्रीडम है, जो प्राइस उसको डिसाइड करनी है कर ले, लेकिन बस अकाउंटिंग पॉलिसी का ध्यान रखना, अकाउंट्स के रूल्स रेगुलेशंस का बस ध्यान रखना प्राइस डिसाइड करते वक्त, बाकी कुछ नहीं, फ्री है। चलिए थर्ड पॉइंट क्या लिखा है, वेस्टिंग। पहले तो मुझे बताओ ये वेस्टिंग पीरियड होता क्या है? होल्ड करके रखते हैं हम लोग, कितने टाइम तक काम करना है, ठीक है। अब इन्होंने कहा ये स्कीम बना कौन रही है, कौन बनाती है स्कीम? कंपनी खुद बना रही है ना। तो भैया कंपनी को बोल दिया भाई सुन, मिनिमम वेस्टिंग पीरियड एक साल तो रख लेना। वेस्टिंग पीरियड मैं हमेशा अपने एग्जाम्पल में पांच साल लेती थी, छह साल लेती थी, कंपनी की मर्जी है वेस्टिंग पीरियड। इन्होंने कहा भैया ऑप्शन दे रही हो, ऑप्शन दे रही है कंपनी, प्लीज एक साल तक तो काम करवा लो शेयर्स देने से पहले। मिनिमम दे रखा है, क्या मैक्सिमम दे रखा है? नहीं, मतलब जितना रखना है रखो, लेकिन प्लीज मिनिमम एक साल तो रखना है। ऐसा मत करना कि छह महीने में, आठ महीने में, दस महीने काम करोगे आपको शेयर्स मिल जाएंगे, ऐसा कर सकते हैं क्या? नहीं। मतलब जब कंपनसेशन कमेटी पूरी स्कीम तैयार कर रही होगी, बीइंग अ सीएस आपको गाइड करना है। अगर डायरेक्टर बोलेगा कि यार एक काम करते हैं दस महीने काम करेंगे तो हम ये शेयर्स उनको दे देंगे, तो आपको साफ साफ मना करना है। सेबी क्या बोलता है, सेबी क्या बोलता है, मिनिमम एक साल तो काम कराओ एम्प्लॉय से, ठीक है। चलिए कंपनी में, में लिखा है, में मतलब ऑप्शन, शेल मतलब कंपलसरी, वेस्टिंग पीरियड कंपलसरी एक साल तो मिनिमम रखना पड़ेगा। बच्चा क्या लॉक इन पीरियड के लिए ऑप्शन बोल दिया है? हाँ, याद करो स्वेट इक्विटी शेयर में, कंफ्यूज हो जाओगे क्योंकि स्वेट इक्विटी शेयर में साफ साफ बोल दिया था लॉक इन पीरियड कितना है, तीन साल। एक बार एम्प्लॉइज को शेयर्स मिलते हैं तो तीन साल तक वो बेच नहीं सकता। इन्होंने मैं बोल दिया, रख भी सकते हैं और नहीं भी, मतलब ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। कंपनी स्कीम बनाते वक्त लॉक इन पीरियड रख सकती है और नहीं भी, वो उसकी मर्जी, कितना रखना है। यही जब ऑप्शन बोल दिया कि रख सकते हो नहीं भी, तो बच्चा कितने रखने वाली बात ही नहीं है, वो भी कंपनी की मर्जी। क्या ये बात समझ में आई? तो लॉक इन पीरियड रखा भी जा सकता है और नहीं भी, ये बात याद रखना। आप कंफ्यूज हो जाओगे स्वेट इक्विटी शेयर से, तो प्लीज प्लीज इसीलिए मैं रिवाइज करवाती जा रही हूँ। स्वेट इक्विटी शेयर में कितना था लॉक इन पीरियड? क्या प्राइस का फॉर्मूला दे रखा था वहां? हाँ, यहां दे रखा है क्या? नहीं। चलिए पहले दूसरे तीसरे पॉइंट के लिए बच्चा बढ़ते आगे, क्या लिखा है?
Rights of the option holder. बच्चा मुझे बताओ, आज मैंने ऑप्शन दिया, मैंने बोला पांच साल बाद शेयर्स मिलेंगे, तो पांच साल बाद शेयर्स मिलेंगे, क्या अभी इन पांच सालों में शेयर होल्डर हो? क्या डिविडेंड मिलेगा? क्या वोट मिलेगा? क्या कोई राइट बनता है? बिल्कुल नहीं बनता। क्या कोई राइट बनता है? बिल्कुल नहीं बनता। एम्प्लॉय नॉट हैव, एम्प्लॉय के पास क्या क्या राइट नहीं है? डिविडेंड का राइट नहीं है, वोट का राइट नहीं है। बच्चा कोई भी बेनिफिट एंजॉय कर सकता है? नहीं, भैया मालिक ही नहीं बना अभी, ठीक है। टिल कब तक नहीं, जब तक एक्सरसाइज ना करो, मतलब एक्सरसाइज करने के बाद डिविडेंड भी मिलेगा, वोट भी मिलेगा, जितने बेनिफिट्स है सब मिलेंगे। क्लैरिटी है? तो क्या कोई राइट्स है? नहीं। कब मिलेगा? After exercise. फिफ्थ पॉइंट, कॉन्सिक्वेंस मतलब रिजल्ट। अगर, अगर फेल हो गई टू एक्सरसाइज, ये क्या बात हो गई बच्चा? अब समझना, इस में मैंने आपको बताया प्री डिटरमाइंड प्राइस होती है और डेट बच्चा फ्यूचर की रहती है, यही रहती है। अब थोड़ा सा और डिटेल बता दूं, कंपनी चाहे तो स्कीम, कंपनी चाहे तो क्या करेगी, स्कीम जब वो देगी ये वाली स्कीम, तो वो चाहे तो थोड़े बहुत पैसे ले भी सकते हैं और नहीं भी, ये कंपनी की खुद की मर्जी होती है। वापस मैंने बोल दिया मेरी कंपनी की अभी प्री डिटरमाइंड प्राइस क्या है बच्चा, सौ रुपए, पांच साल बाद ये पांच हजार हो सकती है। ये खुद के अजम्पशंस है ना कंपनी के कि भैया आज मैंने प्राइस बता दिया ना, आज मैंने प्राइस बोल दिया कितना है बच्चा, सौ रुपए, पांच साल बाद कितनी भी वैल्यू हो सकती है, कम भी हो सकती है ना भैया, पचास भी हो सकती है, दस भी हो सकती है, एक रुपए भी हो सकता है। तो उन्होंने कहा भैया आज मैंने सौ रुपए दे दिया, ठीक है, तो आप चाहो तो कंपनी अपनी स्कीम में एम्प्लॉय से अभी थोड़े बहुत पैसे, पूरे पैसे नहीं लेगी, चाहे तो थोड़े पैसे ले सकती है और नहीं भी। अभी तक जो भी हमने पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि भैया अभी ऑप्शन दिया पैसे नहीं ले रही, लेकिन एक ऑप्शन होता है कि वो चाहे तो पैसे ले सकती है और नहीं भी। इनकेस पैसा ले लिया तो मान लो मैं इस कंपनी का एम्प्लॉय हूं, मुझे आज ऑप्शन मिल गया था और कंपनी ने थोड़े पैसे ले लिए थे, कितने रुपए ले लिए थे बच्चा, मान लो तीस रुपए, सत्तर रुपए, सत्तर रुपए कब होंगे, जब मैं एक्सरसाइज करने जाऊंगी ना पांच साल बाद, सत्तर रुपए लेके खड़ी रहूंगी कि तीस दे चुका है, सौ हो गए, चलिए शेयर दे दो, और उस टाइम पे वैल्यू पांच हजार हो चुकी है। बढ़िया है ना बच्चा, पांच हजार की चीज मुझे कितने में मिल रही है, सौ रुपए में, तीस रुपए पहले दे चुकी। मान लो बच्चा, मान लो मैं पांच साल तक इस कंपनी में नहीं रुकी, तो मेरे उस तीस रुपए का क्या, मेरे उस तीस रुपए का क्या? दो ऑप्शन है, या तो मैंने पूरे पांच साल काट लिए और मैंने एक्सरसाइज नहीं किया, मर्जी थी ना, मैंने कहा भैया ये पचास रुपए का हो गया है, कितने का हो गया है, पचास रुपए का, मुझे, मुझे शेयर्स नहीं खरीदने, लेकिन पहले तो तीस रुपए दे चुकी हूँ, दो केस है। या फिर मैंने क्या किया, दो साल बाद छोड़ दिया, पांच साल तक रुकना था ना, दो साल बाद छोड़ दिया। इन्होंने दोनों सिचुएशन बताए। इन्होंने कहा मान लो एक्सरसाइज नहीं किया है तो आ जाइए, अमाउंट पे किया था एम्प्लॉय ने, इफ एनी, इफ एनी मतलब स्कीम में अगर पैसा थोड़ा देना था वो वाली है तो, अगर बच्चा पैसा ही नहीं दिया तो रिटर्न करने के बाद कहां से आएगी, ठीक है। इफ एनी अगर अमाउंट कुछ पे किया था time of grant of option, तो उन्होंने कहा दो सिचुएशन है, या तो पैसे क्या कर लिए जाएँगे, फोरफिट। फोरफिट मतलब जब्त हो गया, कैंसिल हो गया, आपको कुछ मिलने वाला नहीं है, मेरे तीस रुपए गए। या फिर क्या दे दिया जाएगा, रिफंड। उन्होंने कहा दो ऑप्शन है। अगर आपने क्या लिखा है, नॉट एक्साइज, मतलब पाँच साल तक मैंने काम किया और मैंने क्या नहीं किया, एक्सरसाइज नहीं किया, ठीक है, तो उन्होंने क्या बोला उस केस में क्या हो जाएगा, जब्ती हो जाएगी। सौ रुपए के शेयर्स थे, मैं कितना पे कर चुकी थी, तीस रुपए। अगर पूरे पाँच साल काम करने के बाद मुझे पता चलता है भैया इस कंपनी के पचास रुपए के शेयर्स हैं, लूँगी क्या मैं? उन्होंने कहा सुनो तुम्हारे तीस रुपए भी जब्त, तीस रुपए भी जब्त, क्योंकि हमारी कंपनी की वैल्यू कम हो गई ना, तभी आप लेने नहीं आ रहे। तो ये एक तरीके से क्या है बच्चा, पूरा स्टॉक मार्केट सट्टा ही है, बस ये सट्टा क्या है, लीगल, लीगल सट्टा है, ठीक है। चलिए मान लो बच्चा इन्होंने क्या बोल दिया, नॉट वेस्टेड। नॉट वेस्टेड मतलब पाँच साल आपने काम किया ही नहीं भैया, दो साल में तो आप क्या कहोगे, सुनो मैं दो साल में छोड़ दिया है, मतलब मैं ऑप्शन नहीं लेने वाला हूँ आगे फ्यूचर में जाके, तो प्लीज मेरे तीस रुपए मुझे वापस कर दो, तो तीस रुपए भी लेके मैं चली जाऊँगी। इन शॉर्ट पूरे पाँच साल काम किया, एक्सरसाइज नहीं करी जब, क्योंकि भैया आपने इतने टाइम तो काम किया ना, ऑप्शन तो आपने लेके रखा था। और बच्चा अगर वेस्ट ही नहीं हुआ है, वेस्ट ही नहीं हुआ मतलब पाँच साल ही काम नहीं किए, तो आपको मिल जाएँगे रिफंड, अपना पैसा लेके नौकरी छोड़कर जाइए, ठीक है। या फिर बच्चा एक्सरसाइज वाले दिन आपने मना कर दिया तो प्लीज आपकी जब्ती हो जाएगी, क्योंकि ये ऑप्शन आपने बहुत टाइम तक संभाल के रखा था अपने पास। क्लैरिटी है? पढ़ क्या रहे, इसॉप का एडमिनिस्ट्रेशन। पढ़ क्या रहे, इसॉप का एडमिनिस्ट्रेशन। एक्चुअली में भटक जाते हैं ना। चलो पहला क्या लिखा है, स्कीम में सारी डिटेलिंग लिख देना। दूसरा क्या लिखा है, कंपनी अपनी प्राइस खुद से डिसाइड कर सकती है, बस अकाउंटिंग पॉलिसी याद रखना। थर्ड, मिनिमम कितना, वन ईयर। लॉक इन पीरियड को लेके क्या बोला, ऑप्शन है, आपको रखना है तो रखो, नहीं तो नहीं, स्कीम में लिख देना। राइट्स मिलेंगे कोई, जब तक एक्सरसाइज ही नहीं करोगे तो काहे के राइट्स। क्या बोला, फोरफिट या फिर रिफंड। फोरफिट कब होगा, जब एक्सरसाइज नहीं करोगे। रिफंड होगा कब, जब वेस्ट नहीं करोगे, ठीक है। नीचे एक बात कह रखी, कुछ सुना सुना लग रहा है, मर्जर अमलगमेशन होगा तो मान लो वेस्टिंग पीरियड एक साल था, वेस्टिंग पीरियड क्या था, एक साल, ठीक है। आईटेक्स यादव कॉलोनी रामपुर के साथ मर्ज हो जाता है, भैया यहाँ पे मैंने दस महीने काम कर लिया, मुझे शेयर्स मिले थे, तो वहाँ पे बस मुझे दो महीने काम करना है, सेटल कर दिया जाएगा, एडजस्ट कर दिया जाएगा। वेस्टिंग पीरियड मर्जर अमलगमेशन के केस में एडजस्ट कर लिया जाएगा against the minimum vesting period. तो मान लिया जाएगा दस महीने यहाँ किए हैं, वहाँ पे बस दो महीने करूँगे तो मेरा पूरा एक साल कंप्लीट हो जाएगा, और एक साल कंप्लीट होने के बाद मुझे शेयर्स मिल जाएँगे, मुझे दोबारा से नए सिरे से पूरे एक साल काम करने की जरूरत नहीं है, पहले ये बता चुकी थी। क्लियर है? पक्का? खत्म यहाँ पे सब। बढ़ू आगे, मार्क करो फटाफट। क्या रे नालायक, बहुत ही महान है।
हो गया है मार्क? बोलो बोलो, हो गया है ना? नेक्स्ट क्या लिखा है? एम्प्लॉय स्टॉक परचेज स्कीम। क्या होता है ये परचेज स्कीम? जब हम जनता को दे रहे हैं उसी का एक पार्ट किसके लिए बचा के रख दिया? एम्प्लॉयज के लिए। मेरे एग्जाम्पल में मैंने कहा भैया एक करोड़, लेकिन एक करोड़ का बाइफर्केशन क्या है? 98 लाख जनता के लिए है और दो लाख क्या है बच्चा? एम्प्लॉयज के लिए। तो मैंने एम्प्लॉय स्टॉक परचेज स्कीम रखी है, ठीक है बच्चा। जनता से पैसे मांग रही हूं तुरंत में, तो भैया इनसे भी तो मांगूंगी, ठीक है। अब कंपनी की मर्जी होती है, या तो सेम प्राइस में दे या तो सेम प्राइस में दे। फॉर एग्जाम्पल इनको सौ रुपए में दिया जा रहा है तो बच्चा इनको भी सौ में, लेकिन कंपनी चाहती क्या है, मोटिव क्या था उनका? मोटिवेट करना कि भैया मेरी कंपनी में बने रहो, तो भैया थोड़े कम पैसे में देंगे, नाइन्टी रुपीज में दे देंगे, ठीक है। चलो जनता के लिए, जनता के लिए बोला सौ रुपए, लेकिन एम्प्लॉइज खरीदेंगे तो इतना नाइन्टी, ठीक है। चलिए तो एम्प्लॉय स्टॉक परचेज स्कीम कुछ नहीं, सिंपल जब जनता को दिया जाता है उसी का एक पार्ट। इन्होंने कहा इसका एडमिनिस्ट्रेशन सेम बच्चा, अभी उसका एडमिनिस्ट्रेशन क्या पढ़ा था स्कीम में अच्छे से लिख देना, ये लिखा है ना scheme content details of the scheme, कैसे इंप्लीमेंट कैसे ऑपरेट, कुछ बताया इन्होंने, उन्होंने कहा स्कीम बनाओगे उसमें सब लिखा होगा। दूसरा प्राइस एंड लॉक इन, वहां प्राइस क्या थी, खुद डिसाइड करेगी कंपनी में डिटरमाइन, खुद से डिसाइड कर ले, मे डिटरमाइन, लेकिन क्या ध्यान रखना, कंफर्म क्या करना, अकाउंटिंग पॉलिसी। कुछ अलग बताया सेम बच्चा, वहां लॉक इन पीरियड क्या था,
नहीं
था ही नहीं, उन्होंने कहा ऑप्शन है, रखना है रखो, नहीं रखना मत रखो, कितना रखना है तुम्हारी मर्जी, जब रखना ही कंपलसरी नहीं है तो भैया हम कैसे बता दें मिनिमम कितना रखना है। इन्होंने कहा भैया यहां तो है, लॉक इन कितना रखना है, एक साल। अब बच्चा कंफ्यूजन क्या होगी, स्वेट इक्विटी में लॉक इन पीरियड कितना है, इस ऑफ में क्या है, ऑप्शन, हर चीज ऑप्शनल है। बच्चा परचेज की में क्या बोला, मिनिमम वन ईयर तो रखना पड़ेगा कंपलसरी, कि बेच नहीं सकते, ठीक है। कुछ नहीं मीनिंग लिखा है इन्होंने, क्या लिखा है, परचेज स्कीम पार्ट ऑफ क्या है, पब्लिक इश्यू। मैंने आपको बताया कंपनी चाहे तो सेम प्राइस में दे सकती है सौ रुपए में, और चाहे तो थोड़ा सा सस्ता, कितना सस्ता किया मैंने, नाइन्टी रुपीज मेरे एग्जाम्पल में। चलो कंपनी ने पब्लिक इश्यू किया, उसी के लिए एक पार्ट बचा के रखा, सेम प्राइस। इन्होंने कहा भैया जनता की जो प्राइस है सेम इनकी भी प्राइस कर दी, मतलब इनका भी सौ और उनको भी क्या कर दिया सौ। तो उन्होंने बोला भैया तब लॉक इन करने की जरूरत नहीं है। इन शॉर्ट लॉक इन कब करना है, जब सस्ते मिलेंगे, जब डिस्काउंट मिलेगा। वेरी गुड, समझ में आया। अब इसमें घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाएगा वापस। स्वेट इक्विटी में लॉक इन पीरियड क्या है,
थ्री
इस ऑफ में
नहीं है।
ऑप्शनल है, ठीक है। बच्चा परचेज स्कीम में है भी और नहीं भी, कब है,
अगर डिस्काउंट अगर डिस्काउंट
डिस्काउंट दिया है तो मिनिमम एक साल, डिस्काउंट नहीं दिया है तो कोई लॉक इन पीरियड नहीं है। प्राइस
फ्री फ्री डिसाइड नहीं
अपनी मर्जी से है ना डिसाइड करो, लेकिन बस क्या ध्यान रखना, अकाउंटिंग पॉलिसीज, ठीक है। चलिए कुछ सुना सुना लग रहा है, lock in, merger, amalgamation, adjust, क्या बोलना चाह रहे हैं?
इन्होंने कहा लॉक इन पीरियड कितना रखना है?
एक साल।
एक साल। एक साल तक बंदा नहीं बेच सकता। अरे भाई तुमने मर्जर कर लिया, छह महीने तक यहाँ पर थे, छह महीने में उन्होंने कहा एडजस्ट, लेकिन याद रखना यहाँ पे एडजस्टमेंट किसको लेके हो रहा है? लॉक इन। वहाँ पे एडजस्टमेंट किसको लेके हो रहा था? वेस्टिंग पीरियड। दोनों में डिफरेंस है। वेस्टिंग क्या होता है?
होल्डिंग।
होल्डिंग पीरियड, जब तक काम कर रहे हो। और लॉक इन पीरियड बच्चा शेयर्स मिल चुके हैं, अब शेयर्स को बेचना नहीं। क्लैरिटी है पक्का? मार्क कर लो बच्चा। नीचे एक और छोटी सी चीज इसको पढ़ा दूं फिर मार्क करना। इन्होंने कहा मान लो परचेज स्कीम, बच्चा हमने डिटेल में बस एक ही चीज को पढ़ा है, वो डिटेल में क्या पढ़ा है? इसॉप दो तरीके से हो सकता है, डायरेक्ट और indirect. Indirect route also known as trust route, ठीक है, उसमें एक ट्रस्ट अपॉइंट होता है। इन्होंने कहा अगर परचेज स्कीम आप किसके थ्रू लाते हो?
ट्रस्ट।
ट्रस्ट रूट से लाते हो, मतलब इसकी डिटेलिंग आपने पढ़ी नहीं, लेकिन ये भी होता है डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूट, इसमें भी होता है कि भैया ट्रस्ट की हेल्प ले ली। इन्होंने कहा लॉक इन पीरियड, अभी मुझे बताओ लॉक इन पीरियड मिनिमम कितना था? एक साल था। मुझे बताओ ये जो शेयर्स थे अगर ट्रस्ट सेकेंडरी मार्केट से खरीद के रखता है तो हमने कुछ पढ़ा था उसमें छह महीने तक रखेगा, अग्री?
सिक्स मंथ तक, छः महीने तक हो।
बच्चे एक बात मुझे ये बताओ, हमने ट्रस्ट को बोला तुझे छह महीने तक रखना है, अब आज मैंने शेयर्स ले लिए ट्रस्ट से, आज मैंने शेयर्स ले लिए, तो मेरा लॉक इन पीरियड नए सिरे से शुरू होगा कि मैं ट्रस्ट का भी इंक्लूड कर लूंगी?
ट्रस्ट का
क्यों करूंगी ट्रस्ट का इंक्लूड? ट्रस्ट तो अलग है, मैं मालिक कब बनी? मैं मालिक बन चुकी थी क्या? आप खुद सोचो आप मालिक कब बन रहे हो? जब एक्सरसाइज होती है ना सारी चीजें। इन्होंने कहा परचेज स्कीम है, जिस दिन आपने परचेज किया आप उस दिन मालिक हो, किसी और ने अभी कुछ टाइम तक होल्ड करके रखा है, वो क्यों आप कैलकुलेट करोगे एक साल में? Lock in period, lock in period तब आपका स्टार्ट होगा जिस दिन आप मालिक बनोगे, जिस दिन आप ओनर बनोगे। तो साफ साफ बोल दिया है lock in of the share जो भी परचेज स्कीम में मिल रहा है, मिनिमम पीरियड कितना है बच्चा? वन ईयर। ये वन ईयर कहां से कैलकुलेट करेंगे? From the date of allotment. अभी आपने डायरेक्ट कंपनी से खरीदा हो तो एक डेट होगी अलॉटमेंट की, चाहे आपने किससे खरीदा हो, ट्रस्ट से खरीदा हो, ये भी क्या होगी बच्चा, एक डेट होगी। क्या ये बात समझ में आ रही है? तो जिस दिन आप मालिक बनोगे वहां से एक साल। ट्रस्ट ने अगर एक साल तक रखा है तो आप ये नहीं बोल सकते कि भैया लॉक इन पीरियड तो एक साल उसमें कवर हो गया, नहीं, आपको जिस दिन मिला वहां से एक साल कैलकुलेट होगा। क्लियर है बच्चा? चलिए रीड करिए। Lock in, no lock in requirement applicable to level of the employ. Trust की चीजों को, ट्रस्ट की चीजों को ट्रस्ट ने जो होल्ड करके रखा है वो एम्प्लॉय में एप्लीकेबल नहीं है। Not level of the trust, साफ साफ बोल दिया applicable to date of shares by the employ. सीधी सिंपल भाषा में अगर बोलूं, इन शॉर्ट, हमारे ट्रस्ट ने 2021 में शेयर्स अपने पास रखे थे, आपको मिलते हैं 2022 में, तो आपका लॉक इन पीरियड 2022 से होगा from the date of allotment. हमने ट्रस्ट ने जो होल्ड करके रखा है उसको हम एक्सक्लूड करते हैं, दैट्स इट। क्लैरिटी है पक्का? चलिए मार्क कर लीजिए। इशिता कुछ बोल रही हो बच्चा?
चलिए मार्क कर लो, हो गया, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। पहला बच्चा हम एक एक करके स्कीम पढ़ रहे हैं। पहला इसॉप पढ़ा, इसॉप में कुछ नहीं, जनरल बात है, उन्होंने कहा स्कीम में लिखो, प्राइस खुद डिसाइड कर लो, वेस्टिंग पीरियड
नहीं।
मिनिमम एक साल, लॉक इन पीरियड ऑप्शनल। बच्चा याद रखना वेस्टिंग पीरियड इसमें क्या है, मिनिमम एक साल। यहाँ पर, यहाँ पर क्या बोल रहा है, लॉक इन एक साल, वेस्टिंग पीरियड नहीं। क्यों? क्योंकि इसॉप में ऑप्शन होता है। ये तो परचेज स्कीम क्या जनता को दिया ना, चार दिन के लिए विंडो ओपन है, एम्प्लॉय के लिए भी चार दिन के लिए विंडो, उसे काम करने की जरूरत नहीं है, क्लैरिटी है, इसलिए वेस्टिंग पीरियड आएगा ही नहीं। चलिए नेक्स्ट क्या लिखा है, चलिए stock appreciation right scheme. Appreciation क्या था? डिफरेंस। आपने हमारी कंपनी को बढ़ाया है, एप्रिशिएट किया है, पचास रुपए से आप कहां तक लेके आए बच्चा, डेढ़ सौ तक। अब कंपनी ने क्या बोला, सौ रुपए का जो डिफरेंस है, या तो आप इसे क्या दो, कैश बांट दो, या तो क्या दो बच्चा, कंपनी की अपनी मर्जी, वो स्कीम में क्या बनाएंगे। चलो एडमिनिस्ट्रेशन इंप्लीमेंटेशन, पहला पॉइंट बच्चा सेम, तुम लोग मुझे बताओ पहला पॉइंट क्या बोलता है,
डिटेलिंग।
डिटेल स्कीम बनाओगे ना, आपकी जो भी एप्रिसिएशन स्कीम होगी कंटेन द डिटेल्स, कैसे इंप्लीमेंट होगा, कैसे ऑपरेट होगा, सब पॉइंट्स की पहली लाइन सेम है, स्कीम में लिखा होगा सब। फिर क्या लिखा है, कंपनी फ्री है कि वो कैश दे या फिर क्या दे, इक्विटी दे। मैंने अभी बताया ना, पचास रुपए से आप डेढ़ सौ लेकर आते हो, आपका कितना डिफरेंस बनता है, सौ रुपए। सौ रुपए या तो सारे एम्प्लॉयज को कैश बांट दे या तो क्या बांटे, शेयर्स। कंपनी की मर्जी है तो साफ बोल दिया है, स्कीम में वो जो सेटलमेंट करना चाहते हैं सेटलमेंट कर दे, वो उनका खुद का डिसीजन है, ठीक है। चलिए इन्होंने लिखा है जो ये स्कीम है ऑफर मत करना अनलेस क्या ना करो, डिस्क्लोजर स्पेसिफाई दी बोर्ड। बच्चा to the prospective S A R guarantees, ये गारंटीज कौन होते थे बच्चा, एक गारंटर होता है, गारंटीज होती है, सॉरी ग्रांट, ग्रांटीज है ना, गारंटर में पहुंच गए बच्चा। ग्रांट मतलब ऑप्शन देना होता है, ठीक है, ग्रांटर और ग्रांटी जो दे रहा है, कंपनी ग्रांटर हो गई और एम्प्लॉयज क्या हो गए, इन्होंने बोला प्रोस्पेक्टिव, प्रोस्पेक्टिव मतलब जिन्हें भी दिया जाएगा, है ना, कोई डिसाइड तो है नहीं, कंपनसेशन कमेटी एलिजिबिलिटी डिसाइड करिए किसको देना है किसको नहीं। वापस पहला और दूसरा पॉइंट तो हमें समझ में आ गया, यस और नो। बढ़ू आगे, इन्होंने बोला आप स्कीम तब तक ऑफर नहीं कर सकते जब तक आप डिस्क्लोजर ना दो। किसको डिस्क्लोजर ना दो, ग्रांटीज को डिस्क्लोजर ना दो कि भैया आप स्कीम में क्या लेकर आ रहे हो। ऐसे ही बोल दोगे क्या कि हम स्कीम लेकर आने हो, भैया स्कीम की डिटेलिंग बताओगे कि नहीं बताओगे। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को स्पेसिफाइड करना है हमारी जो स्कीम है उसकी पूरी डिटेलिंग। इन शॉर्ट कुछ नहीं दिया है। पहला पॉइंट बोलता है स्कीम में लिखो, दूसरा स्कीम में फ्री हो तुम, कैश देना या फिर शेयर्स। तीसरा पॉइंट बोलता है कि प्लीज डिटेलिंग्स किसको बता दो, एम्प्लॉइज को दे दो, ग्रांटीज को क्या दे दो बच्चा, पूरी पूरी स्पेसिफिकेशंस बता दो कि भैया हमारी स्कीम में क्या क्या है, ताकि वो लेने से पहले आप ऑफर तब तक नहीं कर सकते जब तक डिस्क्लोजर नहीं दोगे, मतलब डिस्क्लोजर दो फिर ऑफर दो ना बच्चा। क्लियर है? चलिए, वेस्टिंग पीरियड कितना? एक साल। वेस्टिंग पीरियड कितना? एक साल। बच्चा पचास रुपए को डेढ़ सौ तक पहुँचाया, मतलब काम कर रहे होंगे ना, तो आपने, आपने है ना, जब एप्रिसिएशन जो राइट्स देंगे इसमें आप कितने साल तक सामने वालों को काम करवा रहे हैं आपकी मर्जी, लेकिन मिनिमम कितना, एक साल तो करिए। मैक्सिमम दे रखा है, मतलब कोई लिमिट नहीं, जितना रखना है रखो। क्लियर है बच्चा? मुझे बताओ क्या कुछ राइट्स बनेंगे जब बंदा एक साल तक काम कर रहा है तो मालिक बन गया क्या? सेम इसॉप जैसा है। तो बच्चा एस ए आर स्कीम और जो इसॉप है वो थोड़ी मिलती जुलती है, बस वहाँ पे क्या कह रहे हैं कैश के फॉर्म में भी दिया जा सकता है, उसमें तो बच्चा बस शेयर्स दिए जा रहे हैं प्री डिटरमाइंड प्राइस और फ्यूचर डेट में। क्लियर है? चलिए, तो क्या डिविडेंड मिलेगा, वोट मिलेगा, किसी भी तरीके से कोई बेनिफिट्स मिलेंगे, रिपीट है। चलिए, यहाँ पे इन्होंने कुछ बातें, दो एक्सप्लेनेशन दिए। इन्होंने बोला मान लो कंपनी के पास दो ऑप्शन है, या तो कैश दे या तो शेयर, सही था ना। कंपनी ने ऑप्शन ले लिया शेयर्स, कंपनी ने ऑप्शन ले लिया शेयर्स। तो इन्होंने कहा मान लो अगर फ्रैक्शन शेयर्स आते हैं तो फ्रैक्शनल शेयर्स आएँगे। उन्होंने कहा एक काम करो ना, कैश दे देना ना उनका। वापस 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 कंपनी ने कहा भैया हम शेयर्स देना चाहते हैं, लेकिन कभी कभार पॉइंट में फिक्र आता है, अब आधा शेयर फाड़ के देंगे क्या? उन्होंने कहा भैया उस आधे का पैसा दे देना, कंफ्यूजन है ही नहीं, आधे का पैसा दे देना। फॉर एग्जाम्पल आपके शेयर्स बनते हैं 9.5, तो उन्होंने कहा भैया 9 शेयर दे दो ना, 0.5 जितना भी जो है उसका पैसा दे दो ताकि खिचड़ी ना पके। समझ में आ गया? ठीक है, 10 कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगी, 9 कर देंगे तो उसको भी बुरा लगेगा, तो भैया जितना बनता है उसके पैसे दे दो, कैश या शेयर्स। शेयर्स आप देखो, कैश अगर पॉइंट में आएगा तो दिया जा सकता है कि साढ़े नौ सौ रुपए नहीं दे सकती मैं, नौ हजार पांच सौ नहीं दे सकती, कैश में तो झगड़ा ही नहीं है, सारा झगड़ा किसमें होगा, शेयर्स में। इन्होंने कहा अगर शेयर्स आते हैं तो आपको, आपको 950 के शेयर्स देने, लेकिन हमारे एक शेयर की वैल्यू 100 रुपए आती है, तो ऐसा हम कितने दे देंगे, 9 शेयर्स तो मिल जाएँगे, लेकिन 0.5 आधा हम कैसे देंगे, तो एक काम करो कैश दे दो, वो 550 जितना बनता है। ठीक, नेक्स्ट क्या लिखा है, कुछ सुना सुना सा लग रहा है। मर्जर अमलगमेशन जब भी होगा एडजस्ट हो जाए। बच्चे इसमें केस ही बनते हैं एक्चुअली में, आपको दो कंपनी बना दिया जाएगा, एक एम्प्लॉय को ऑप्शन दिया जाएगा, बोल दिया जाएगा वो एम्प्लॉय भैया ट्रांसफर हो गया क्योंकि मर्जर हो गया, दो कंपनी मिल गई है, तो आप बताइए अब उसको नए सिरे से शुरू करना है या फिर बच्चा कंटिन्यू होगा? आपका आंसर क्या होगा, कंटिन्यू, क्योंकि बार बार बोला जा रहा है मर्जर अमलगमेशन केस में चीजों को कंसीडर किया जाएगा, एडजस्ट किया जाएगा। क्लियर है बच्चा? चलिए तीनों की तीनों स्कीम खत्म होगी, बाकी दो चिल्लर बातें हैं। क्या लिखा है, जनरल एम्प्लॉय बेनिफिट क्या क्या आता है इसमें, जो चीजें डेफिनेशन में लिखी थी सेम लिखा है। एम्प्लॉय वेलफेयर इंक्लूडिंग क्या, health care benefit, hospital care, sickness, event of sickness या फिर एक्सीडेंट या फिर disability, death, scholarship fund, same लिखा है, सेम लिखा है ना। डेफिनेशन भैया चिपका दी है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये है इसमें आ जाओ।
इन्होंने कहा इसकी एक लिमिट हम बना रहे हैं, कंपनी ना बेनिफिट देना चाहती है, ठीक है, लेकिन हमने कंपनी की एक लिमिट बांध दी, कंपनी की एक लिमिट बांध दी, कंपनी दस परसेंट से ज्यादा बेनिफिट नहीं दे सकती। कंपनी कितने से ज्यादा? दस परसेंट। अब ये दस परसेंट किसका? चलो इन्होंने कहा एक्सीड, क्या लिखा है बच्चा? एक्सीड, यहाँ पे नो है ना, इसको मार्क कर लेना, नॉट एक्सीड, कितने ज्यादा? दस परसेंट से ज्यादा नहीं। दस परसेंट किसका? इन्होंने बोला बुक वैल्यू। आपकी बैलेंस शीट होगी, आपकी बैलेंस शीट में क्या देखे जाएँगे? पूरे टोटल एसेट में एक बुक वैल्यू होती है, टोटल एसेट का बुक वैल्यू देख लेंगे, या फिर बच्चा मार्केट वैल्यू बोलो या फेयर वैल्यू बोलो, एक ही बात है। मार्केट में उसकी क्या वैल्यू है और आपके बुक्स में क्या वैल्यू, whichever is lower, whichever is lower. वापस आपकी बैलेंस शीट है, यस और नो, बैलेंस शीट में जितने टोटल एसेट्स हैं उसकी बुक वैल्यू निकालो। उसकी बुक वैल्यू में आता है कि भैया दो लाख है, बुक वैल्यू थोड़ा सा कम दिखता है, ज्यादा दिख सकता है, है ना, जब आपने खरीदा था, लेकिन मार्केट में वैल्यू क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। फॉर एग्जाम्पल प्रॉपर्टी के रेट तो ऑटोमेटिक बढ़ते हैं। बुक वैल्यू में देखा कि भैया हमने खरीदा था ये दस लाख का, हमने खरीदा था दस लाख का, लेकिन मार्केट में हमें पता चला कि कितनी हो चुकी है बच्चा, बीस लाख हो गया है, बीस लाख हो गया, ठीक है। तो चलो बुक वैल्यू में कितना दिख रहा है, दस लाख, बुक वैल्यू में कितना दिख रहा है, दस लाख, और मार्केट में कितना दिख रहा है बच्चा, बीस लाख, विच एवर इज लोअर, कितना लोअर है, दस, दस लाख का कितना निकालो, टेन परसेंट, कितना होता है, कितना होता है, एक लाख। तो बच्चा एक लाख के ही बेनिफिट दे सकते हो, ठीक है, लेकिन मैंने कम फिगर लिया, दस लाख बीस लाख बहुत कम है बच्चा, करोड़ों में होते हैं। टोटल एसेट्स कितने में होते हैं, करोड़ों में। तो प्रॉपर कैलकुलेशन करनी है आपको, हेल्प करनी है किसकी बच्चा, उस कंपनसेशन कमिटी की। इन शॉर्ट आप जनरल, जनरल बेनिफिट्स कितने दे सकोगे, मैक्सिमम लिमिट कितनी है, टेन परसेंट। टेन परसेंट किसकी,
बुक वैल्यू
बुक वैल्यू की, और बुक वैल्यू और मार्केट वैल्यू किसकी निकाल रहे हैं, टोटल एसेट्स की, विच एवर इज लोअर, खत्म।
मार्केट जनरली बुक वैल्यू हमेशा
हाँ हाँ, जनरली कमी आती है क्योंकि मार्केट में वैल्यू बढ़ती है, इसलिए मार्केट वैल्यू भी लिया जा रहा है, है ना, वो कमी आएगी, ठीक है। लेकिन कभी कभार हो सकता है कि डेप्रिशिएटेड चीजें जैसे मशीनरीज, हम्म, जैसे डेप्रिशिएटेड चीजें मशीनरीज की मार्केट वैल्यू ज्यादा है कि बुक वैल्यू, मार्क मशीनरी जैसे डेप्रिशिएट होती रहती है ना धीरे धीरे, तो वो कम हो जाएगी। हम डेप्रिसिएशन ये सब पूरा कंसीडर करेंगे। प्रॉपर्टीज बढ़ती हैं, है ना, और जो चीजें पुरानी हो गई हैं, जो डेप्रिशिएटेड फॉर्म में वो धीरे धीरे कम होती है। तो उन्होंने कहा जो वैल्यू होगी हम वैसे भी लोअर लेने वाले, हम बहुत ज्यादा बेनिफिट नहीं देंगे। मैक्सिमम बेनिफिट की लिमिट क्या है, जो जनरल एम्प्लॉय की बेनिफिट है सेम रिटायरमेंट की भी है, कुछ भी अलग नहीं है।
टेन
इन्होंने कुछ नहीं बताया रिटायरमेंट में, ना डेफिनेशन में बताया था, सेम क्या लिखा है, कितना देना है रिटायरमेंट बेनिफिट, मैक्सिमम कितना, टेन परसेंट। टेन परसेंट किसका,
मैक्सिमम आप टेन परसेंट।
Shall exceed 10% लिखा
वही मैंने कहा था, ये नो मैंने कह दिया था, ये मार्क कर लेना। अब रीड करो, रुको वापस मैं रीड, एक्चुअली वो मैंने मार्क नहीं किया ना इसलिए। At no point in time, कभी भी, कभी भी क्या लिखा है, एक्सीड ना हो। बस ये लॉ की लैंग्वेज है, है ना, लॉ की लैंग्वेज नो बहुत पहले लिखकर ये लोग भूल चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर भी सेम, यहाँ पे भी सेम, ठीक है। तो मिनिमम, सॉरी मिनिमम मैंने गलत लिख दिया एक्चुअली, मैंने लिखा है मैक्सिमम, सॉरी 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 मेरी गलती हो गई है, ठीक है।
हाँ वही तो कितना मिनिमम
दो मिनट रिजॉइन करा लूँ, ठीक है। उस नो को भी मार्क कर लो और मैक्सिमम लिखो, गलती मेरे साइड से है। <laughs> चलिए बच्चे रिजॉइन करें। तो बच्चा जनरल बेनिफिट और रिटायरमेंट बेनिफिट में
सेम
सेम लिमिट है, वो क्या है बच्चा, टेन परसेंट। टेन परसेंट किसका,
बुक वैल्यू
टोटल एसेट की बुक वैल्यू और टोटल एसेट की मार्केट, which ever is lower, ठीक है। चलिए मार्क करेंगे। रिटायरमेंट बेनिफिट में कुछ भी हो सकता है, स्पेसिफाई नहीं किया है, वही सारी चीजें जो हेल्थ वेल्थ जो हमने पढ़ा है कॉपी पेस्ट, ठीक। पूरी पूरी पाँचों स्कीम हो गई। पहली लॉक इन था,
नहीं।
ऑप्शनल था ना। <laughs> सर्टिफिकेट में था क्या, कितना, परचेज स्कीम में था क्या,
हाँ थ्री ईयर ऑप्शन था इसमें भी अगर सेम प्राइस पे दिया तो लॉक इन नहीं करना है डिस्काउंट में दिया
था, डिस्काउंट में है तो, नहीं है तो कोई लॉक इन पीरियड, क्योंकि सेम है ना भैया, उनको नहीं दे रहे तो इनको क्यों दे रहे हो, ठीक है।
नहीं।
चलिए फिर उसके बाद एप्रिसिएशन पढ़ा था, लॉक इन है,
नहीं नहीं हाँ एक
लॉक इन है, वेस्टिंग है, वेस्टिंग है बच्चा, ठीक है। इसका प्रॉपर एक चार्ट बना लेना, क्योंकि देखो एग्जाम में तो सब एक साथ ही पूछा जाएगा ना, तो क्लिक होना चाहिए, ठीक है। चलिए जनरल रिटायरमेंट बेनिफिट का कुछ भी लोचा नहीं है, सिंपल बोल दिया भैया दस परसेंट ज्यादा नहीं, टोटल एसेट की book value market value whichever is lower, ठीक है। चलिए बच्चा अब इसके बाद जो ये सारी चीजें हैं, ठीक है, अभी मैं स्किप कर रही हूं, यहां जो इंपॉर्टेंट चीज बस पढ़ा दूं। हम प्रोसीजर पढ़ रहे हैं, मतलब क्या पढ़ेंगे, प्रोसेस। किसकी प्रोसेस, इसॉब इश्यू करने की एक लिस्टेड कंपनी। चलिए अभी मत देखो और एक बार सोचो कि आप एक सीएस हो लिस्टेड कंपनी में, आपके डायरेक्टर ने आपको बोल दिया है कि भाई सुन मुझे अपने एम्प्लॉयज को इसॉब देना है, तो बताओ सोचो क्या करोगे।
मीटिंग
एम्प्लॉइज को बताएँ नहीं
मीटिंग मीटिंग बोर्ड
सबसे पहले किसकी मीटिंग, बोर्ड मीटिंग, हमेशा, वेरी गुड, हमेशा बोर्ड मीटिंग होगी। हमेशा क्या होगी बच्चा, बोर्ड मीटिंग, सारे के सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, ठीक है, सारे के सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठेंगे, ठीक है, मीटिंग में रेजोल्यूशन पास करेंगे।
बी आर
जब हम जनरल मीटिंग में बच्चा रेजोल्यूशन पास करते हैं तो एक होता है ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन और एक होता है स्पेशल। लेकिन जब बोर्ड मीटिंग में करते हैं तो कोई ओ आर ऐसा नहीं होता, उसमें हम बोलते हैं B R, that was board resolution. Board of director के द्वारा रेजोल्यूशन पास किया, वो कैसा होता है? मेजोरिटी, मतलब 51% वाला ही होता है। जो ओ आर होता है बच्चा, वापस मैं शेयर होल्डर की मीटिंग कहूँगी तो एक ओ आर होता है और एक एस आर, ऐसे ही ये जनरल मीटिंग बोलती है, ठीक है। ऐसे ही बोर्ड मीटिंग के लिए क्या होता है बच्चा? ओ आर, लेकिन ओ आर वर्ड यूज नहीं किया जाता है, रादर क्या किया जाता है बच्चा? बोर्ड रेजोल्यूशन बी आर। क्लियर है बच्चा? लेकिन ओ आर में क्या होता है? 51, इसमें भी 51 होता है, लेकिन वर्ड यूज नहीं किया जाता है, क्या बोला जाएगा? बोर्ड रेजोल्यूशन। क्लियर है? चलिए बच्चा, बीइंग अ सीएस आपने पहले एक बोर्ड मीटिंग करवाई, इस बोर्ड मीटिंग में क्या करवाओगे बच्चा? पूरे के पूरे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर डिस्कस करेंगे और साथ में बच्चा स्कीम बनाते चलोगे ना, डिस्कस नहीं करोगे चलो स्कीम बनानी है, इसॉब ला रहे हो आप, इसॉब ला रहे, डायरेक्ट ला रहे हो या फिर इनडायरेक्ट, ये सारे डिस्कशन हो जाएँगे। फिर बच्चा ये जो स्कीम तैयार हो गई है, बोर्ड मीटिंग में रेजोल्यूशन पास हो गया है, फिर आप क्या करोगे नेक्स्ट?
मतलब जनरल
जनरल मीटिंग कराओगे। जनरल मीटिंग में क्या पास कराओगे? एसआर। लिस्टेड कंपनी है तो एसआर ही होगा, लिस्टेड नहीं होती तो पब्लिक कंपनी में एसआर और प्राइवेट कंपनी में ओआर। क्लियर है बच्चा? अब इन्होंने यही सारी चीजें करवाई है, लेकिन थोड़ी सी और डिटेलिंग के साथ। लिस्टेड कंपनी को थोड़ा सा ज्यादा काम करना पड़ता है। इन्होंने कहा भैया आप एक स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो, लिस्टेड हो ना, स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो, तो प्लीज एक्स्ट्रा काम सुनना, समझना। इन्होंने कहा आज बोर्ड मीटिंग होने वाली है, इस बोर्ड मीटिंग का कंक्लूजन क्या निकला, आप इसॉप पास, इसॉप लेके आने वाले हो कि नहीं लेके आने वाले? हमारा कंक्लूजन निकला कि हम इसॉप लेकर आने वाले हैं। तुरंत स्टॉक एक्सचेंज को बता दो, तुरंत। कितने कितने बच्चा, तुरंत मीटिंग खत्म होते ही आपको बताना पड़ेगा। अब बच्चा जनरल मीटिंग होगी, जनरल मीटिंग होगी, उस जनरल मीटिंग में एसआर पास किया, ये बात भी किसको बता दो? स्टॉकिंग, मतलब बात हर एक छोटी छोटी बात आपको किसको बताना पड़ेगा? स्टॉक एक्सचेंज को भी। आ जाओ, इन्होंने कहा सबसे पहले बोर्ड मीटिंग होगी, इन्होंने कहा मीटिंग होने से पहले advance notice of the board meeting at least कितने, मैंने आपको बताया कि मीटिंग का कंक्लूजन, इन्होंने कहा मीटिंग चालू भी करोगे ना, कब होने वाली है, दो दिन पहले बता दो। मतलब चप्पे चप्पे की खबर किसको देनी पड़ेगी? स्टॉक एक्सचेंज को। आज हमने सोचा है बोर्ड मीटिंग करेंगे, तो करना नहीं है, पहले क्या बोला है, कितने, टू वर्किंग डेज पहले, दो दिन पहले किसको बता दो?
दो दिन।
स्टॉक एक्सचेंज। स्टॉक एक्सचेंज कहाँ? जहाँ आपके शेयर लिस्ट है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में नेशनल, उन्होंने कहा दोनों बताओ, एक में तो एक ही को बताओ, जहाँ है उनको बताओ। मतलब पहले मीटिंग नहीं करनी है, बीइंग अ सीएस आपको पहले क्या करना है, एडवांस नोटिस किसको देना है, स्टॉक एक्सचेंज को। Where the security the company are listed, पहला समझ में आया। फिर एक और लिखा है, फिर तुरंत क्या करना है, कमिटी बनाओगे, कंपनसेशन कमिटी, डायरेक्ट रूट से तो कंपनसेशन, इनडायरेक्ट रूट है तो फिर ट्रस्ट बनाओ। क्लियर है? तो पहला पॉइंट क्या बोल रहा है, मीटिंग नहीं करना है, पहले मीटिंग होने वाली है, स्टॉक एक्सचेंज को बताओ, नोटिस दो। अब इन्होंने कहा कंपनसेशन कमिटी बन गई, वो ड्राफ्ट करना चालू कर देगी, क्योंकि ड्राफ्ट जब वो मीटिंग होगी बोर्ड मीटिंग तो वो प्लान लेके आएगी ना, तुरंत बैठे बैठे मीटिंग में नहीं बनाया जाता, बना के पहले से लेकर जाया जाता, सबके सामने डिस्कस किया जाता है, कोई कहेगा ये पॉइंट हटाओ, कोई बोलेगा रखो, तो ये सारा डिस्कशन होगा। तुरंत नहीं बनाया जाता है, घर से पूरा बना के वो लेकर आएगा कंपनसेशन कमेटी। दूसरा पॉइंट क्लियर है? अब होल्ड हो रही है मीटिंग, ठीक है, बोर्ड मीटिंग हो रही है, एडॉप्ट द फाइनल स्कीम। इस बोर्ड मीटिंग में final scheme, terms and condition cancel किया, कुछ एड ऑन किया, फाइनल स्कीम तैयार करी। अपॉइंट, मैंने आपको बताया था जब जब शेयर इशू करने की बारी आती है तो मर्चेंट बैंकर आता है। डिटेल में बताऊँगी कौन क्या है, लेकिन अभी ये समझो शेयर इशू होंगे, मर्चेंट बैंकर आएगा, ठीक है। चलिए, इन्होंने कहा भैया स्कीम तैयार होगी तो तुरंत किसको अपॉइंट कर लो, merchant banker. Registered merchant banker होगा, कहाँ रजिस्टर्ड होगा, सेबी के पास, सेबी के पास, ठीक है। अप्रूव करो notice of the general meeting, और इसी, इसी बोर्ड मीटिंग में ही डिसाइड कर लो कि जनरल मीटिंग कब होगी। इस बोर्ड मीटिंग में डिसाइड कर लो जनरल मीटिंग कब होगी, ठीक है। चलिए, और डिसाइड कर लो कि भैया एसआर पास करना उसमें। पहला पॉइंट समझ में आया? पहला क्या बोल रहा है बताओ, नोटिस किसको, स्टॉक एक्सचेंज को, दो दिन पहले। फिर उन्होंने क्या बोला है, कंपनसेशन कमेटी अपना काम चालू करेगी, ड्राफ्ट वगैरह। फिर मीटिंग में वो कंपनसेशन कमेटी लेकर आएगी स्कीम, उसको फाइनल करेगी, और इसी बोर्ड मीटिंग में क्या डिसाइड कर लो, मर्चेंट बैंक को अपॉइंट करना और जनरल मीटिंग कब कहां कैसे होगी डिसाइड करो। आउटकम, बोर्ड मीटिंग का आउटकम मतलब इसका कंक्लूजन कितने, 24 घंटे के अंदर। बच्चा भूल गए लिखना, स्टॉक एक्सचेंज लिख लो, स्टॉक एक्सचेंज को इन्फॉर्म करो 24 घंटे के अंदर। मतलब समझ लो अभी 12 बजे हमारी मीटिंग खत्म होती है मान लो, तो बच्चा 24 घंटे मतलब कल 12 बजे से पहले पहले तक स्टॉक एक्सचेंज को एक खबर मिल जानी चाहिए कि भैया अप्रूवल हो गई है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की या फिर नहीं भी, जो भी व्हाटएवर। क्लियर है बच्चा? फिफ्थ पॉइंट, अब जनरल मीटिंग का भी 2 दिन पहले स्टॉक एक्सचेंज को इन्फॉर्मेशन दो कि मीटिंग होने वाली है। बच्चा लिस्टेड कंपनी में ना प्रोसेस और लंबी हो जाती है, अगर आप लिस्टेड नहीं हो ना तो बस बोर्ड मीटिंग होती, जनरल मीटिंग होती। यहाँ पे क्या कर रहे हैं, 2 दिन पहले पहले बताओ, फिर मीटिंग करो, फिर उसका कंक्लूजन भी बताओ। बोर्ड मीटिंग, पहला पॉइंट क्या, बोर्ड मीटिंग हो रही है 2 दिन पहले, दूसरा बोर्ड मीटिंग करो, तीसरा उसका कंक्लूजन, फिर जनरल मीटिंग का नोटिस दो, फिर वो कंडक्ट कराओ, फिर उसका कंक्लूजन। 6 पॉइंट हो गए। लेकिन नॉर्मल कंपनी होती तो बोर्ड मीटिंग हो रही और उसके बाद जनरल मीटिंग हो रही है, बस 14 वगैरह पास करो, क्लियर है। मतलब यहाँ पे बच्चा प्रोसेस लंबी होती है, लिस्टेड कंपनी के काम थोड़े से ज्यादा, क्लियर है। चलिए अब बच्चा ये समझ में आ गया, 2 दिन पहले स्टॉक एक्सचेंज को इन्फॉर्म करो। 6 पॉइंट क्या बोलता है, मीटिंग कराओ, शेयर होल्डर की अप्रूवल हो, अप्रूवल से मतलब क्या होगा, एसआर, ठीक है। सेवन पॉइंट क्या लिखा है, सेम लिखा है। जनरल मीटिंग का आउटकम कितने दिन,
ट्वेंटी फोर
24 आवर्स, किसको बता दो, स्टॉक एक्सचेंज। सेम सेम बातें हैं पक्का। इन सेवन पॉइंट्स में ऐसा कोई भी पॉइंट जो नहीं समझ में आया, बढ़ू आगे। चलिए 8 पॉइंट, जब भी एसआर पास होगा, जब भी एसआर पास होगा आपको आरओसी, आपका जो रजिस्टर्ड ऑफिस है वहाँ पे इन्फॉर्म करना पड़ेगा, एक डॉक्यूमेंट देना पड़ता है। उस डॉक्यूमेंट का नाम क्या बच्चा, एमजीटी 40। कितने दिन के अंदर, 30 डेज। एसआर पास किया तो, ओआर पास किया तो करने की जरूरत है नहीं। अब बोर्ड मीटिंग में तो बीआर पास किया था, मैंने क्या बोला, एमजीटी 14 तब पास करते हैं जब कब क्या होता है, एसआर। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की जब मीटिंग में बोर्ड रेजोल्यूशन पास किया गया था तब हमने एमजीटी 14 नहीं दिया था क्योंकि एसआर नहीं है। जब जब एसआर आएगा तब तब क्या जाएगा, एमजीटी 14 30 दिन के अंदर किसको, आरओसी। मेरी कंपनी जबलपुर की है तो मेरा आरओसी ऑफिस क्या होगा, ग्वालियर। ऑफिस क्या होगा, ग्वालियर, है ना। ग्वालियर में मैं इन्फॉर्म करूँगी, सुनो हम ईसॉप लेकर आने वाले। मतलब नॉर्मल कंपनी को बस आरओसी को बताना है, लेकिन लिस्टेड कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज आरओसी दोनों को बताना है। क्लियर है। Ninth, listing of the share issue to, बच्चा ईसॉप जो आपने इश्यू किया है कंपनी ऑब्टेन, ये कुछ प्रिंसिपल अप्रूवल, कुछ याद आया,
पहले से अप्रूव ले लेना।
पहले से अप्रूवल लेकर
पहले से अप्रूवल ले लेना, इन्होंने बोला रूल्स रेगुलेशन पर, ठीक है, सेम बातें लिखिए। टेंथ पॉइंट क्या बोलता है, इश्यू, हम बार बार मैंने आपको बोला ऑप्शन दिया, ऑप्शन दिया, बच्चा ऑप्शन ऐसे ओरली नहीं दिया जाता है, कोई एक लेटर होगा रिटर्न, कंपनी ऐसे नहीं बोलेगी ऑप्शन मिला, किसको मिला पता ही नहीं, भैया जिस जिसको लेटर सेलेक्टेड लोग को दे रहे थे, है ना, तो सेलेक्टेड लोगों को इन्फॉर्म किया, मतलब उनको मेल किया या लेटर दिया। तो भैया इशू करेंगे letter of grant to option to eligible employees along with the letter of acceptance, मतलब दो फॉर्म दिए जाएँगे, एक में पूरी बातें लिखी जाएँगी, दूसरा अगर आप एक्सेप्ट करो तो उस फॉर्म को भरकर वापस दो। तो जो ऑप्शन दिया जाता है उसे लेटर ऑफ ग्रांट और लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस जब आप हमें वापस दोगे। मैंने आपको कहा था उसमें पैसे लिए भी जा सकते हो और नहीं भी, ठीक है। अगर लिए हैं तो जब बता दिया जाएगा, नहीं लिए तो फ्री होगा, जैसे कंपनी की मर्जी। On receipt of the letter of acceptance of the option, जो लोग कहेंगे कि हाँ हम ऑप्शन लेने को तैयार है तो वो लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस वापस करेंगे, ठीक है। अलॉन्ग विद द क्या लिखा है, अपफ्रंट पेमेंट इफ एनी, ये वही पैसे की बात कर रहे हैं। कंपनी ने बोला कि भैया कैशलेस वाला है, बस एक्सेप्टेंस साइन करके दे दो, तो वही इन्होंने कहा वो चाहे तो तुरंत में आपसे पैसे भी ले लेंगे। जैसे मैंने वो 30 रुपए वाला एग्जाम्पल दिया था, 100 रुपए का मेरा शेयर है, कंपनी चाहे तो 30 रुपए मांग भी सकते हो, नहीं भी। तो कंपनी ने बोला लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस दो, साथ में पैसे भी दो, अगर मांगे हैं तो, इफ एनी मांगे हैं तो, नहीं तो नहीं, ठीक है, from the employ issue of. बच्चा 12 पॉइंट बोलता है after expiry of vesting period, जैसे वेस्टिंग पीरियड खत्म होगा क्या होगा, एक्सरसाइज करने आ जाओगे, ठीक है।
मिल जाएगा।
कितने टाइम के अंदर एक्सरसाइज हो जाना चाहिए था, कुछ पढ़ा था, एक साल, वो 16 पॉइंट्स पढ़े थे, उन 16 पॉइंट्स पढ़ा था ना, एक साल के अंदर हो जाना चाहिए, नॉट लेस देन भाई एक साल के अंदर ऑप्शन वेस्ट हो जाना चाहिए एट दैट टाइम, जो भी बोला जाएगा। वेस्टिंग पीरियड हो गया, एक्सरसाइज करने का टाइम एक साल।
Thirteen, the company shall issue letter of vesting along with the letter of exercise option. इन्होंने कहा है कंपनी क्या इशू करती है बच्चा, जब लेटर ऑफ वेस्टिंग देती है उसी टाइम पे एक्साइज का भी देती है, वो ऑप्शन लेकर आप तुरंत उस दिन आ जाना, एक साल के अंदर अंदर, रिपीट है, ठीक है। Receipt of the letter of letter of exercise from the employ. बच्चा एम्प्लॉय क्या लेकर आएगा हमारे पास, एक्साइज वाला लेके आएगा। बच्चा वापस वापस इन्होंने बहुत सारे टर्म यूज किए हैं, एक्चुअल में क्या है रुको बता रही। पहला क्या लिखा है, लेटर ऑफ ग्रांट, फिर क्या है लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस, फिर क्या है letter of vesting, letter of excise. ये उस दिन है जिस दिन मैंने ऑप्शन दिया और आपने क्या बोल दिया, ऑप्शन को मैंने एक्सेप्ट, सबमिट हो गया, अब तो कुछ नहीं है तुम्हारे पास, ठीक है। फिर कंपनी ने आपको क्या दे दिया, वेस्टिंग, पांच साल तक काम करो, ये लेटर दिया, पांच साल तक काम कर लोगे, ये सब रिटर्न में हो रहा है। अभी तक जो ओरल हो रहा था बच्चा, ओरल कुछ नहीं होता, सब रिटर्न होता है, इसके भी लेटर बनते हैं, ड्राफ्टिंग होती है। तो बच्चा आप लेटर ऑफ एक्साइज लेके पहुंचोगे, उस दिन आपने ऑप्शन बोल दिया था, आज मैंने ऑप्शन दिया, कल आपने उसका क्या दे दिया मुझे, एक्सेप्टेंस दे दिया वापस। आज मैंने ऑप्शन दिया तीस रुपए के साथ, कल तुम मेरे पास लेटर एक्सेप्टेंस लेके आ जाते हो, ठीक है। अब आपके पास एक और है लेटर ऑफ वेस्टिंग, मतलब पांच साल तक काम करो, जब पूरे पांच साल काम कर लोगे तब क्या लेकर आओगे, लेटर ऑफ एक्साइज। समझना, जब मैंने ऑप्शन दिया है ना, ये कोई एक पेपर नहीं है, इसमें पूरे बंडल्स है, मतलब दिए चार गए थे। पहली बार में क्या दिए गए थे, चार। पहला तो ऑप्शन, पहला तो ऑप्शन, ठीक है, पहले दिया ऑप्शन और एक्सेप्टेंस दोनों साथ में दिए, दोनों साथ में दिया। आपने क्या किया, ग्रांट को रीड किया और एक्सेप्टेंस लेटर लेके आ जाते हो। जिस दिन एक्सेप्टेंस आए उसी दिन तुमको क्या दिया जाएगा, लो वेस्टिंग, अब पांच साल तक काम करना। क्या बात समझ में आ रही है? वापस आज मैंने आपको क्या दिया, पहला क्या दिया, ग्रांट। आप कल क्या लेकर आ गए, एक्सेप्टेंस। जिन्होंने एक्सेप्टेंस दिया उन्हीं को मैं क्या दूंगी, वेस्टिंग दूंगी ना। अब पांच साल तक काम करो, वेस्टिंग के साथ में क्या दे दूंगी, एक्साइज। ये वेस्टिंग पीरियड है, काम करो, ठीक है। अगर बीच में छोड़ देते हो, बीच में छोड़ देते हो तो याद है रिफंड हो जाता है, बीच में छोड़ देते हो तो तीस रुपए रिफंड। या फिर बच्चा लास्ट में आओगे एक्सरसाइज करने तो आप सत्तर रुपए और दोगे और पूरे सौ रुपए के शेयर्स लेकर जाओगे। तो ये स्टेप बाय स्टेप होते हैं। क्लियर है बच्चा? आपको इतनी डिटेलिंग याद करने की जरूरत नहीं, आपको बस क्या कहना है, प्रिस्क्राइब डॉक्यूमेंट दिया जाएगा, उसे प्रिस्क्राइब डॉक्यूमेंट से उसे लेकर जाना, दैट्स इट। क्लियर है? लेकिन समझ में आ गया? अब receipt to letter of exercise from the employ, employ जब देने आएगा तो हमें क्या करना है, ले लेना है ना उससे, और उसको क्या दे देना है बच्चा, शेयर इशू। क्या ये बात समझ में आई? फिर होल्ड करो मीटिंग ड्यूरिंग जो भी इंटरवल है ना, अलॉटमेंट कर दो, ये उसका कंटिन्यू है। जब वो एक्साइज का लेटर लेके आया तो हम क्या करेंगे बच्चा, शेयर्स क्या करेंगे, अलॉट कर देंगे।
डिस्पैच करेंगे लेटर ऑफ अलॉटमेंट, साथ में सर्टिफिकेट, ये है तुम्हारा शेयर सर्टिफिकेट, खत्म, ठीक है। एप्लीकेशन देंगे किसको, स्टॉक एक्सचेंज को। आप क्या कर लो, पहले परमिशन ले ली थी, अप्रूवल, आप क्या कहेंगे भैया शेयर अलॉटमेंट जब दे देंगे उससे क्या करना है, तुरंत से तुरंत लिस्ट करवा दो। Receipt of the listing of the shares, ठीक है, इन्होंने क्या बोला, स्टॉक एक्सचेंज जैसे ही वो बोलेगा, नोटिफाई करेगा कि लिस्ट कर दो, स्टॉक एक्सचेंज उसे लिस्ट कर देगा। और फाइनली आपको क्या करना है, दो फॉर्म रट जाने, एक है एमजीटी और एक है समझना, ये दोनों के दोनों किसको देने होते हैं, आरओसी को। लेकिन एमजीटी 14 कब देते हैं, एसआर पास किया और जब आपने अलॉटमेंट किया, जब जब अलॉटमेंट करोगे तब तब आरओसी को बताओगे पैस 3 से, कितने दिन के अंदर, 30 दिन के अंदर जब भी अलॉटमेंट हुआ, मतलब आरओसी को भी बार बार इन्फॉर्म करो। अगर आपकी कंपनी लिस्टेड नहीं है, बोर्ड मीटिंग हुई, जनरल मीटिंग हुई, एमजीटी 14 से आरओसी को बताया, ठीक है, फिर उसके बाद हमने क्या किया, जब भी ऑप्शन एक्सरसाइज करने आया, एक्सरसाइज करने के बाद उसको अलॉटमेंट किया तो हमने पैस 3 फिर आरओसी को बता दिया, मतलब 5-6 पॉइंट्स में बात खत्म। लेकिन क्योंकि ये लिस्टेड कंपनी है, जब मीटिंग होने वाली होगी, हो रही होगी, कंक्लूजन सब बताना है, each and every point. Clear है बच्चा, प्रोसेस समझ में आया? फाइनली आ जाओ रोल, सीएस का रोल क्या, पूरे चैप्टर में जो कुछ बताया आप ही को तो करना है। कंपनसेशन कमेटी कहीं कुछ गलत तो नहीं कर रही, आप ही को तो नजर रखना है, ठीक है। चलो लिस्ट जब हो रही होगी बच्चा, ये सारे ऑप्शंस जो भी हमने पूरे चैप्टर में पढ़ा, certificate from company secretary for receipt of the money, पैसे प्रॉपर मिल गए हैं, कंपनी का सीएस ये जॉब करने वाला है, क्या लिखा है कंपनी का सीएस, मतलब जॉब करने वाला जो सीएस है वो एक सर्टिफिकेट देगा जिसमें क्या लिखा होगा कि हाँ कंपनी को पैसे मिल गए, वो 100 रुपए पूरे मिल गए और हमने बदले में क्या दे दिया है, उसको शेयर इश्यू कर दिया। क्वार्टरली सर्टिफिकेट प्रैक्टिसिंग सीएस, मतलब ये कौन सा है, जो जॉब नहीं करता, प्रैक्टिसिंग सीएस है, ठीक है। प्रैक्टिसिंग सीएस सर्टिफाई करेगा कि कंपनी ने रिसीव किया है application allotment money time to time, जो भी वो क्वार्टरली सर्टिफिकेट देता रहेगा। सीएस जो जॉब वाला होगा वो एक बार में बोलेगा हमने पूरे कंप्लायंसेस कर दिए, और प्रैक्टिसिंग हर क्वार्टरली आकर देखता रहेगा कितना पैसा लिया है पहले, अभी उतना ही लिया है, सेम है, तो ये बस नोटिफाई करेगा। दैट्स इट, क्लैरिटी है। इन शॉर्ट काम आप ही का है रेगुलेशन देखने का, ठीक है, बस बोलने वाली बात है, ये करेगा वो करेगा, क्योंकि उसको उसके काम नहीं पता रहते, ठीक है। तो फाइनली ये जो चैप्टर है 98% खत्म हो गया है, 2% वो चिल्लर बातें बस बची हैं, ठीक है। तो बच्चा इन शॉर्ट बचा कितना पेज है मुझे बताओ, 2 पेज है, और वो इस चैप्टर का सबसे अनइम्पॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन हाँ मैं पढ़ाऊँगी, लेकिन मैं आज ही से आपको Disclaimer दे रही हूँ बच्चा, टेस्ट संडे है, पढ़ो अच्छे से, ठीक है। संडे का पूरा दिन मिल रहा है आपको। मंडे, मंडे मैं क्या करवा रही हूँ बच्चा, वो जो 2% वाला क्वेश्चन अनइम्पोर्टेंट वाला बच्चा है वो मैं उसे कंप्लीट कराऊँगी, और ट्यूसडे में पहले अनाउंस करूँ ये आपका टेस्ट है, तो आपको प्रॉपर टाइम मिल रहा है। संडे आपको टाइम मिल रहा है, आप पढ़ो। मंडे को मैं सारे डाउट्स ले लूँगी और वो जो चिल्लर पॉइंट्स है उसको कवर करूँगी, मतलब मंडे आपकी डाउट क्लास भी है। फिर ट्यूसडे को फुल एंड फाइनल आपका टेस्ट है, ये मैंने पहले अनाउंस कर दिया, ठीक है। 2 दिन का गैप मैंने अच्छा खासा दिया है, मुझे मालूम है आपने रक्षाबंधन की छुट्टियों में कुछ नहीं पढ़ा है, ठीक है, इसीलिए संडे और मंडे टाइम मिला। कुछ बोली थी बच्चा?
बारिश है क्वेश्चन फिफ्टीन को छुट्टी नहीं है।
नहीं यार।